हेलो एवरीवन, पार्ट ट्वेल्व की शुरुआत में हम देखते हैं कि यूनसेंग और हैपेंग दोनों मिलकर लालटेन चला रहे थे। हैपेंग कहती है कि मैं हर साल यहाँ पर लालटेन देखने के लिए आती हूँ। दूर से उसी जगह पर खड़ा होकर यू छंगया लालटेन्स को देख रहा था। फिर हमें एक फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि 20 साल पहले इसी जगह पर अलग अलग टाइम पर यू छंगया, हैपेंग एंड यून सिंह ने लालटेन्स को देखा था और आज 20 साल के बाद भी ये तीनों लालटेन्स को इसी जगह से देख रहे थे, लेकिन आज सिचुएशन थोड़ी अलग थी। हैपेंग और यून सिंह साथ थे, जबकि यू छंगया पहले की ही तरह अकेला था। लूसी किसी जनरल लिंग नाम के बंदे को पकड़ने के लिए गया था। जनरल लिंग उसे कहता है कि मेरे पास लेट एम्परर की डिग्री है, तुम मुझे इस तरह से नहीं पकड़ सकते। तो लूसी उसे कहता है कि तो क्या हुआ, मेरे पास अब के एम्परर की डिग्री है और उन्होंने ऑर्डर दिया है कि मैं तुम्हें अरेस्ट करूं। अगले दिन यह मामला कोर्ट तक जाता है। यून सिंह लूसी से पूछता है कि तुमने फेक डिग्री बनाकर जनरल लिंग को क्यों पकड़ा, मैंने तुम्हें कोई भी ऐसा ऑर्डर नहीं दिया था। तो लूसी कहता है कि अगर तुम इंपीरियल सील इस डिग्री में लगाते हो तो ये ऑफिशियली ऑर्डर बन जाएगा। वैसे मैंने जनरल को इसीलिए पकड़ा क्योंकि उस पर खून का और सबूत छुपाने का आरोप है। इतना ही नहीं, उसने तो लेट एम्परर को मारने की भी कोशिश की है। अगर तुम्हें सबूत चाहिए तो ये रहे सबूत। यूनसेंग कहता है कि ये सब कुछ करके तुम मुझे दिखाना क्या चाहते हो। यहाँ पर यू छांगिया हमेशा की तरह हैपेंग को उल्टी सीधी पट्टियाँ पड़ा रहा था। वो उसे कहता है कि लूसी एंड यूनसेंग दोनों ही मिलकर तुम्हारा इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं तो कहता हूँ कि तुम ये राजमहल छोड़कर वापस से शानपा विलेज चली जाओ। अगर तुम्हें फिर से कोई धोखा मिला तो तुम फिर से दुखी हो जाओगी। बायू की शादी यूनचोंग से होने जा रही थी। ये बात उसकी माँ को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी। बायू की जो माँ है वो लूसी की दूसरी पत्नी है। वो हैपेंग की माँ को गालियाँ देते हुए कहती है कि जब से वो औरत आई है तब से ही लूसी उसके पीछे पड़ गया है। उस औरत ने तो मानो जैसे लूसी को पूरा अपने वश में कर लिया हो। यून सिंह ने इन तीनों को जनरल लिंग के बारे में इन्वेस्टिगेशन करने को कहा था। ये तीनों ही लोग जनरल लिंग की वाइफ के बारे में बातें करने लगते हैं कि वो तो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है, उसके हाथ, नाक, कान सब कुछ सुंदर है। यून सिंह उसे मारते हुए कहता है कि ये सब छोड़ो और इन्वेस्टिगेशन पर ध्यान दो। कैपिटल की एक धर्मशाला में एक बंदा कहानी सुना रहा था। शियू देश का जो राजा था वो हमारे लेट एम्परर से हार गया था। जब हमारे लेट एम्परर ने शियू देश की राजकुमारी लियू को देखा तो उसे पहली ही नज़र में उससे प्यार हो गया एंड जल्दी से उसने उससे शादी कर ली। लेट एम्परर शादी के बाद लियू को यहाँ लाए और उसे कॉन्सर्ट ली का दर्जा दिया गया। वैसे ये जो कॉन्सर्ट ली है वो यूनसेंग की माँ का नाम है। वो बंदा आगे कहानी सुनाते हुए कहता है कि जब कॉन्सर्ट ली महल में आई तो एम्प्रेस डाउचर को वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आई और संजोग से दोनों ही कॉन्सर्ट ली और एम्प्रेस डाउचर एक ही साथ में प्रेग्नेंट हुई।
एम्प्रेस डाउचर कॉन्सर्ट ली से बहुत ही ज़्यादा चलती थी। एक दिन कॉन्सर्ट ली के महल के ऊपर जब बिजली गिरी तो इस बात का फ़ायदा एम्प्रेस डाउचर ने उठाया। उसने कहा कि यह कॉन्सर्ट ली एक चुड़ैल है एंड इसके कारण हमारी इंपीरियल फैमिली में बदकिस्मती आ रही है। ये सुनकर हमारे लेट एम्परर ने कॉन्सर्ट ली को अरेस्ट कर लिया। ये देखकर एम्प्रेस डाउचर इतना ज़्यादा हंसी, इतना ज़्यादा हंसी कि उसका मिसकरेज हो गया। दूर से यू छांगिया बैठा बैठा ये कहानी सुन रहा था। एक्चुअली में उसी ने ही ये झूठी कहानी बनाई थी। लोग तो कॉन्सर्ट ली के बारे में भूल ही गए थे, लेकिन यू छांगिया चाहता था कि कॉन्सर्ट ली का नाम फिर से लोगों की जबान पर आए। अगर लोग कॉन्सर्ट ली के बारे में बातें करने लगे तो उस फॉर्मूला का राज भी अपने आप ही खुल जाएगा। और यहाँ पर हमें ये भी पता लगता है कि ये जो यू छांगिया है वो शीयू देश का क्राउन प्रिंस यानी कि अगला एम्परर है। दूसरी तरफ यून सिंह और हैपेंग मिलकर पेंटिंग बना रहे थे। तो यूनछोंग कहता है कि अगर हमारी क्वीन इसी पेंटिंग की तरह होती तो कितना ज़्यादा अच्छा होता। ये सुनकर ये दोनों ही उस पेंटिंग को देखने के लिए आते हैं। हैपेंग कहती है कि यून सेंग, ये लड़की कौन है? पेंटर कहता है कि क्वीन ये आप है, मैंने आपको पतला बनाया ताकि आप और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे। तो यून सेंग उसे डांट देता है, कहता है कि जैसी क्वीन है बिल्कुल वैसी ही तुम उसे ड्रॉ करो, तुम्हें ज़्यादा एफर्ट्स लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। इंपीरियल गार्ड और इंपीरियल शेफ कहते हैं कि पता नहीं क्यों हमें ऐसा लग रहा है कि ये यून सेंग आजकल काफ़ी बदल गया है। यूनछोंग कहता है कि मुझे पता है वो ना बेवकूफ़ हो गया है। ये दोनों ही उसे पूछते हैं कि वो कैसे? तो यूनछोंग कहता है कि देखो इस महल में मैं सबसे ज़्यादा हैंडसम हूँ। तभी ही वहाँ से बायु गुजरती है। तो यूनछोंग कहता है कि मैं अभी थोड़ी देर में वापस आया। उसको जाता देखकर इंपीरियल गार्ड और इंपीरियल शेफ कहते हैं कि मुझे तो ये लग रहा है कि यून सिंह नहीं लेकिन ये यून छोंग बेवकूफ़ हो गया है। यून छोंग बायु के पास जाकर उसे गन गिफ्ट में देने लगता है। तो बायु कहती है कि मुझे ये नहीं चाहिए। तो यून छोंग उसे ज़बरदस्ती करता है और इसी छीना झपटी में गोली यून छोंग को लग जाती है। बायु तो डर सी जाती है, वो कहती है कि तुम इस तरह से नहीं मर सकते। वो उसके सामने रोने लगती है। यूनछोंग कहता है कि मैं तो जिंदा हूँ, एक्चुअली मैं इस गन के अंदर कोई गोली थी ही नहीं। यूनसेंग जब कॉन्सर्ट ली के बारे में अफवाह सुनता है तो वो काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाता है। हैपेंग आकर उसका मूड ठीक करने की ट्राई करती है। जैसे ही यूनसेंग का मूड थोड़ा ठीक होता है तो यूनसेंग अपने कमरे से उसे एक सीक्रेट पाथ पर ले जाता है और ये सीधा कॉन्सर्ट ली के महल की तरफ आकर रुकता है। यू छांगिया आकर लूसी को ये बात बता देता है कि यूनसेंग के कमरे में जो खुफिया सुरंग है वो कॉन्सर्ट ली के महल की तरफ जाता है। लूसी कहता है कि हमारे लेट एम्परर कॉन्सर्ट ली से बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे और उसने उसके लिए एक अलग से महल बनवाया था जिससे कॉन्सर्ट ली आराम से चांद तारे देख सके। लेकिन मुझे तो ये बात पता ही नहीं थी कि लेट एम्परर ने एक खुफिया सुरंग भी बनाई है जो कि सीधा कॉन्सर्ट ली के महल की तरफ जाती है। सच में हमारे लेट एम्परर तो काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक थे।
तभी ही वहाँ पर हैपेंग की माँ आती है। वो यू छांगिया का कान पकड़ कर कहती है कि तुम लूसी को चमगादड़ नहीं बुला सकते, उसे सिर्फ मैं ही चमगादड़ बुला सकती हूँ। यू छांगिया कहता है कि ठीक है, फिर वो वहाँ से भाग जाता है। उसके जाने के बाद हैपेंग की माँ लूसी के कान खींच कर कहती है कि तुमने तो ये कहा था ना कि तुम्हें काम है, फिर यहाँ बैठकर चेस क्यों खेल रहे हो? लूसी कहता है कि मुझे माफ़ कर दो कि मैंने तुमसे झूठ बोला, आगे से मैं इसे हाथ तक नहीं लगाऊंगा। अगले दिन हैपेंग का जन्मदिन था। हैपेंग यूनसेंग से उसका गिफ्ट मांगती है तो यूनसेंग उसे कहता है कि आज मैं तुम्हें गिफ्ट में तारे दूंगा। हैपेंग कहती है कि मजाक मत करो, तो यूनसेंग उसे रात में तारे दिखाने के लिए लाता है एंड उसे एक लॉकेट गिफ्ट में देता है। वो कहता है कि ये लॉकेट मेरी माँ का है, लेकिन आज मैं इसे तुम्हें दे रहा हूँ। अगले दिन हैपेंग और यूनसेंग ब्रॉडकास्टिंग रूम में जाते हैं। वहाँ का जो ऑफिशियल था वो टैरो कार्ड की मदद से फ्यूचर देख रहा था। वो यूनसेंग से कहता है कि डिवाइन तुम्हें ये बता रहा है कि तुम अभी दुश्मनों से घिरे हुए हो, तो तुम्हें थोड़ा सावधान और सतर्क रहना चाहिए। वो हैपेंग से कहते हैं कि और तुम्हें कुत्तों से बचने की ज़रूरत है। आने वाले कुछ दिनों तक अगर तुम कुत्तों से बची रही तो तुम्हारी ज़िंदगी सेफ रह सकती है, वरना तुम बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ जाओगी। आगे हैपेंग सुफेंग के पास जाकर इंपीरियल पैलेस में कुत्तों का आना जाना बंद करवा देती है। इतना ही नहीं, जितने कुत्ते इंपीरियल पैलेस में थे उनको भी वो कैद करवा लेती है। आगे यू छांगिया हैपेंग की माँ के पास आकर उसे कहता है कि ये गिफ्ट आपको लूसी की तरफ से मिला है। हैपेंग की माँ कहती है कि मैंने तो डॉग मंगवाया था, लेकिन तुम पिग लेकर क्यों आए? तो यू छांगिया कहता है कि हमारे इंपीरियल पैलेस में सारे डॉग गायब है, इसीलिए मैं आपके लिए पिग लेकर आया। हैपेंग की माँ कहती है कि कोई बात नहीं, ये भी बहुत ही ज़्यादा क्यूट है। वैसे यू छांगिया, मैंने एक बात नोटिस की, तुमने ये सब कुछ जो किया है वो कहीं हैपेंग के लिए तो नहीं किया ना? दूर से बायू की माँ उन दोनों की बातों को सुन रही थी एंड उसे पता लगता है कि हैपेंग को डॉग से डर लग रहा है, तो वो अपनी मेड से कहलवा कर पहले तो यू छांगिया और हैपेंग दोनों को किडनैप करती है एंड उसके बाद उन दोनों को एक डॉग से भरे हुए घर में फेंक देती है। हैपेंग को जब होश आता है तो वो यू छांगिया को देखकर कहती है कि यू छांगिया, तुमने उस फॉर्मूला की वजह से मुझे यहाँ पर किडनैप करके रखा। तो यू छांगिया कहता है कि मैंने ये नहीं किया, मैं तो खुद नहीं जानता कि मैं यहाँ पर आया कैसे। तभी ही उन दोनों की नजरें डॉग्स पर जाती है। एक मेड चिल्लाते हुए आती है एंड कहती है कि क्वीन के साथ कुछ हो गया है। उसके बाद यह सभी लोग उसी घर के सामने जाते हैं। वो मेड कहती है कि मैंने यहाँ पर क्वीन के चिल्लाने की आवाज़ सुनी, साथ ही साथ में एक लड़का भी चिल्ला रहा था। इंपीरियल गार्ड ये सुनकर जल्दी से उस दरवाजे को खोलता है तो उस दरवाजे के अंदर से बहुत सारे कुत्ते बाहर निकलते हैं। यून सेंग जल्दी से अंदर देखने के लिए जाता है तो उसे यू छांगिया और हैपेंग कुछ इस हालत में मिलते हैं। दिखने से ऐसा लग रहा था कि हैपेंग को ज़्यादा चोट नहीं लगी है, लेकिन यू छांगिया वो हैपेंग को बचाते बचाते घायल हो गया। डॉक्टर आकर कहते हैं कि क्वीन बिल्कुल ठीक है, उसे ज़्यादा चोट भी नहीं लगी है, लेकिन मुझे ये नहीं पता चल रहा कि वो अभी तक बेहोश क्यों है। यू छांगिया अभी हैपेंग के लिए दवाई बना रहा था, तभी ही वहाँ पर यूनसेंग आता है। तो यू छांगिया कहता है कि मैं तुम्हें सब कुछ एक्सप्लेन करता हूँ। तो यूनसेंग कहता है कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, अभी के लिए मेरे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैपेंग की केयर करना है। आगे यू छांगिया हैपेंग को देखने के लिए आता है। हैपेंग को बहुत ही ज़्यादा ठंड लग रही थी। तो यू छांगिया कहता है कि ये तो बिल्कुल पहले जैसा ही हुआ है। यूनसेंग कहता है कि क्या पहले जैसा? तो यू छांगिया कहता है कि कुछ भी नहीं, मुझे ये अपने पहले वाले केस की ही तरह ये केस लग रहा है। उस टाइम पर क्वीन कुत्तों से बहुत ही ज़्यादा डर गई थी, इसलिए वो अब अनकॉन्शियस हालत में चली गई है। अगर इसे पाँच वर्क से बने हुए कपड़े पहनाए तो ये उठ भी सकती है। एक फ्लैशबैक में हम देखते हैं कि बचपन में हैपेंग को ऐसा ही एक पैनिक अटैक आया था, तब उसकी माँ ने पांच वर्क से बनाए हुए कपड़े उसे पहनाए थे तो उसे होश आ गया था। इसी के साथ वीडियो होती है यहीं पर ही ख़त्म। Don't forget to like, share and subscribe. Thank you for watching.